अगर आपको बैंक से जुड़े कुछ काम निपटाने हैं तो जल्द से जल्द निपटा लें। आने वाले दिनों में लगातार चार दिन तक बैंक बंद रहने वाले हैं। देश के सबसे बड़े बैंक एसबीआई की तरफ से ये सूचना जारी की गई है। बैंक यूनियंस की तरफ से देश भर में हड़ताल का आह्वान किया गया है। इसी के चलते बैंकों का काम बाधित हो सकता है। बताया जा रहा है कि बैंक कर्मचारी 28-29 मार्च को दो दिवसीय हड़ताल कर सकते हैं। इससे पहले के दो दिन वीकेंड की वजह से बैंक बंद रहेंगे। ऐसे में चार दिन लगातार बैंक बंद रहने से बैंक से जुड़े काम प्रभावित हो सकते हैं। बताया जा रहा है कि ये हड़ताल सरकार के सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों के निजीकरण और बैंक कानून संशोधन विधेयक 2021 के विरोध में की जाने वाली है। भारतीय स्टेट बैंक के अनुसार भारतीय बैंक संघ ने उसे सूचित किया है कि All India Bank Employees Association, Bank Employees Federation of India और All India Bank Officers Association ने नोटिस देकर देशव्यापी हड़ताल पर जाने के फैसले के बारे में जानकारी दी है। एसबीआई के मुताबिक हड़ताल के दौरान भी सभी शाखाओं में सामान्य कार्य सुचारू रहेंगे, इसके लिए जरूरी व्यवस्था की जा रही है। हालाँकि कुछ हद तक बैंकिंग कार्य प्रभावित होने की आशंका से भी इनकार नहीं किया जा सकता है। देश के सबसे बड़े बैंक एसबीआई ने कहा कि विभिन्न कर्मचारी संगठनों ने 28-29 मार्च को दो दिन की हड़ताल का आह्वान किया है। इससे बैंक सेवाओं पर असर पड़ सकता है। भारतीय स्टेट बैंक ने शेयर बाजार को सूचना दी है और इस सूचना में कहा गया है कि बैंक ने हड़ताल के दिनों में अपनी शाखाओं और कार्यालयों में सामान्य कामकाज सुनिश्चित करने के लिए जरूरी व्यवस्था की है, लेकिन ये आशंका है कि हड़ताल से बैंक में कामकाज कुछ हद तक प्रभावित हो सकता है। हड़ताल का आह्वान सरकार के सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों के निजीकरण और बैंक कानून संशोधन विधेयक 2021 के विरोध में किया गया है। एसबीआई के अनुसार भारतीय बैंक संघ ने उसे सूचित किया है कि All India Bank Employees Association, Bank Employees Federation of India और All India Bank Officers Association ने नोटिस देकर देशव्यापी हड़ताल पर जाने का फैसला करने के बारे में जानकारी दी है। हड़ताल की वजह से आगामी 26 से 29 मार्च तक लगातार चार दिन बैंक बंद रहेंगे। दरअसल 26 मार्च को माह का चौथा शनिवार जबकि 27 मार्च को रविवार का दिन है। ये साप्ताहिक अवकाश के दिन होते हैं। इसके अलावा 28 और 29 मार्च को हड़ताल की वजह से कामकाज प्रभावित होगा।